आज की डेट में जो लड़कियों के साथ चेड़ चार करते हैं गलत काम करते हैं उनको यह मन में है कि हमारे साथ कुछ खास होने वाला नहीं है जब हमको ऐसे एक्जाम्पल सामने आएंगे कि विदिन टू-3 मंस जिस आदमी ने भी ऐसा किया है जिस विक्ति ने ऐसा किया है वो बहाइंड बार से उसको लंपी सजा में लिया और कंटिनूसली हम यह देखते आएंगे तब यह परस्तिती बदलेगी मुझे लगता है कि कदम उठाने हैं और यह कंटिन्यूस कोशिश है मुझे लगता लिए कि किसी का इसका कोई एक हल है लाइन ओर बहुत सक्त हो जाएगा और जुडिशरी बहुत जल्दी काम करेगा आप देखिए अमेरिका में आप देखिए तो अगर ऐसा कोई इंसिडिन होता है तो एक इनसान होने पर शरम सी आ रही है एक प्यारी सी छोटी सी चुटी बिताए अपने फैमिली के साथ केप ताउन से लोटा बहुत मन से आप सभी को नए साल की मुबारिबात दी अपनी बेटी को गोध में उठाए एरपोर्ट से निकली रहा था कि टीवी पर कुछ न्यू लेकिन मेरा खून खौल होता है एक बेटी का बाप हूँ और ना भी होता तो शायद यही कहता कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई राक नहीं है और सबसे जादा शरम की बात पता क्या है कुछ लोग रहा चलत किसी लड़की की हैरस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की औकात रखते हैं साले लड़की ने छोटे कपड़े पहने क्यों लड़की रात में घर से बार गई क्यों अरे शरम करो यार छोटे किसी लड़की के कपड़े नहीं छोटे आपकी सोच है भगवान न करे जो बैंग आपके और मेरे जैसे घरों से ही हैं, हम सब के बीच में ही घुमते हैं ये दरिंदे, अभी भी वक्त है सुधर जाओ, याद रखना जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवाब दिया न, अगर तुमारी अकल ठिकाने आजाएगी, अकल ठिकाने नहीं, सुधरों के तो बात भूल जाओ, सीधा उपर सिधार जाओगे, और लड़कियों से भी मैं कुछ कहना चाहूँगा, लड़किया किसी भी तरह लड़कों से अपने आपको कमजोर मत समझना, अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह काबिल बन सकती हैं, ऐसी छोटी और आसान टेक्नीक्स है लड़कों को संभालने के इन मार्शलाट में, किसी के बाप में दम नहीं कि आपकी मर्जी के बिना आपको हाथ भी लगा सके, आपको डरना नहीं है, आप किसी से कम नहीं है, बस अलर्ट रहो, सर्फ डिफेंस सीको, और हाँ, अगली बार आपके कपड़ों पे आपको कोई ग्यान देने की कोशिश करें ना तो उसे कहना कि अपनी अडवाइस को अपने पास रखें, and mind your own business, thank you, जैहिए